पद संख्या बारह। सदा शङ्करं शंप्रदं सज्जनानन्ददं शैलकन्यावरं परमरम्यं काममदमोचनं तामरसलोचनं वामदेवं भजे भावगम्यम्। कम्बुकुन्देन्दुकर्पूरगौरं शिवं सुन्दरं सच्चिना सच्चिदानन्दकन्दं सिद्धसनकादियोगीन्द्र वृन्दारका विष्णुविधि वन्द चरणारविन्दं ब्रह्मकुलबलभं सुलभमतिदुर्लभं विकटवेषं विभुं वेदपारं नौमि करुणाकरं गरल गङ्गाधरं निर्मलं निर्गुणं निर्विकारं लोकनाथं शोकशूलनिर्मूलिनं शूलिनं मोहतमभूरिभानुं कालकालं कलातीतमञ्जरं हरं कठिनकालिकालकाननकृशानुं तज्ञमज्ञानपाथोधिघटसम्भवं सर्वगं सर्वगं सर्वसौभाग्यमूलं प्रचुरभवभञ्जनं प्रणतजनरञ्जनं दासतुलसीशरणसानुकूलम्। अर्थात कल्याणकारी, कल्याण के दाता, संत जनों को आनंद प्रदान करने वाले हिमाचल कन्या पार्वती के पति, परम रमणीय कामदेव के घमंड को चूर्ण करने वाले कमल नेत्र भक्ति से प्राप्त होने वाले महादेव का मैं भजन करता हूँ, जिनका शरीर शंख, कुंद, चंद्र एवं कपूर के समान चिकना, कोमल, शीतल, श्वेत एवं सुगंधित है, जो कल्याण रूप सुंदर और सच्चिदानंद कंद हैं। सिद्ध, सनक, सनंदन, सनातन, सत, सनत कुमार, योगी राज देवता, विष्णु और ब्रह्मा जिनके चरणारविंद की वंदना किया करते हैं, जिनको ब्राह्मणों का कुल प्रिय है, जो संतों को सुलभ और दुर्लभों को दुर्लभ है, जिनका भेष बड़ा विकराल है, जो विभु हैं और वेदों से अतीत हैं, जो करुणा की खान हैं, गरल को कंठ में और गंगा को मस्तक मस्तक पर धारण करते हैं, ऐसे निर्मल, निर्गुण और निर्विकार शिव जी को मैं नमस्ते करता हूँ, जो लोकों के स्वामी शोक और शूल को निर्मूल करने वाले त्रिशूलधारी एवं महान मोहांधकार को नाश करने वाले सूर्य हैं, जो काल के भी काल हैं, कलातीत हैं, अजर हैं, आवागमन रूप संसार को हरने वाले एवं कठिन कलिकाल रूपी वन को जलाने के लिए अग्नि हैं। यह तुलसीदास उन तत्ववेता अज्ञान रूपी समुद्र के सोखने के लिए अगस्त्य रूप सर्वांत सर्वांतर्यामी सब प्रकार के सौभाग्य की जड़ जन्म मरण रूप अपार संसार का नाश करने वाले शरणागत जनों को सुख देने वाले सदा सानुकूल शिव जी की शरण है।